अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Hani ki Diary। तो कैसे हैं मेरे सारे चटोरे फ्रेंड्स? तो भाई अगर मेरी तरह आपको भी ज़ोरों की भूख लगी है और घर में कुछ ऐसा पका है जो आपका खाने का बिल्कुल मन नहीं है, तो ये वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए है। तो चलिए बस मुझे फॉलो करते जाएं और जैसा जो मैं कह रही हूँ ना करते जाएं। तो यहाँ मैंने ली है एक छोटे साइज़ की प्याज, जिसको मैं इस तरह से बिल्कुल छोटा-छोटा चॉप कर लूँगी। और साथ ही यहाँ छोटा सा छोटू सा एक टमाटर लिया था, इसको भी मैं इस तरह से छोटा-छोटा चॉप कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने लिया है एक शामी कबाब। हमारे यहाँ पहले से ही रेडीमेड शामी कबाब रखे हुए होते हैं, तो मैंने वो ले लिया। अगर आपके पास कोई भी leftover सब्ज़ी है या कोई भी ऐसी चीज़ जो आप इस्तेमाल करें और आपको टेस्टी लगे तो आप वो ले लीजिए। यहाँ पर मैंने देखिए एक रोटी ली और रोटी के ऊपर मैंने कबाब को इस तरह से प्लेस करा। उसके बाद जो प्याज चॉप करी थी उसको भी इस तरह से प्लेस कर दिया। और अब रह जाता है जनाब टमाटर, तो टमाटर को भी मैं बिल्कुल वैसे ही प्लेस कर दूंगी जैसे मैंने प्याज को डाला था। तो अब केचप तो सबके घरों में होता ही है, तो केचप भी मैंने देखिए इस तरह से इसके ऊपर डाल दिया है। मतलब जो भी है ना, जो भी आपको मज़े का लगता है, जिससे भी आपके ज़बान को चटखारा मिल सकता है, आपको वो वो डाल देना है। तो मायोनीज़ भी जो है वो सबके घरों में होती है, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। साथ ही चाट मसाला रखा हुआ था तो थोड़ा चाट मसाला भी डाल दिया। बाकी आपके घर में चाट मसाला जो भी है ना, जैसा भी है, आप वो चाट मसाला डाल सकते हैं। इसके अलावा कोई भी सब्ज़ी, अगर शिमला मिर्च है, गाजर है, कुछ भी है ना, आलू है, आप वो भी डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। बस आपके ज़बान पे एक चटखारा आना चाहिए। तो जनाब मैंने देखिए रोटी को रैप कर लिया बिल्कुल रोल की शेप में और इस तरह से बीच में से हाफ कर दिया। अगर आपके पास केचप अवेलेबल ना हो तो अचार हो, चटनी हो, जो हो आप वो डालें, रैप करें रोटी के अंदर और उसको मज़े लेकर खाएं। भूख तो आपकी मिटेगी मिटेगी, मज़ा भी बहुत आएगा। तो अगर आपको ये जुगाड़ू recipe पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ ना बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना।